क्या Kartik आर्यन आने वाले टाइम में Bollywood इंडस्ट्री को एक अदर ऑप्शन की तरह रखने वाले हैं? क्या Kartik Aaryan side by side एक और करियर परस्यू करने की तैयारी कर रहे हैं? क्या Kartik आर्यन एक्टिंग को ऑप्शन लेकर चल रहे हैं? रिसेंटली Kartik आर्यन ने अपने सोशल मीडिया पर जो किया है उससे यही सामने आता है। Kartik आर्यन ने अपने Instagram अकाउंट पर एक्टर लिखा हुआ था, अब एक्टर के साथ उन्होंने बी टैग भी डाला है। जाहिर सी बात है, Kartik आर्यन एक इंजीनियर हैं, उन्होंने प्यार का पंचनामा फिल्म कर ली थी, उसके बाद उन्होंने अपने इंजीनियरिंग के एग्ज़ाम्स दिए। Kartik आर्यन ने अपने इंटरव्यू में भी बताया था कि कैसे वो एग्ज़ाम्स देने जाते थे और साथ के जो स्टूडेंट्स हैं वो उनके साथ सेल्फी क्लिक करवाते थे। पिछले कुछ समय से Kartik आर्यन को लेकर नेगेटिव खबरें आ रही है कि कैसे करण जौहर ने ब्लैकलिस्ट कर दिया है और करण के साथ साथ उनके जो अच्छे रैपो वाले प्रोड्यूसर्स हैं वो भी Kartik आर्यन के साथ काम नहीं करेंगे। कुछ ही दिनों बाद खबर आई कि शाहरुख की रेड चिलीज की एक फिल्म से भी Kartik को निकाल दिया है और अनेक तरह की खबरें आई कि Kartik अनप्रोफेशनल है, Kartik टेंट्रम्स दिखा रहा है, Kartik डेट्स नहीं दे रहा है। इन सब मुद्दों पर Kartik आर्यन ने चुप्पी साधी हुई है, वो चुपचाप बस अपना काम कर रहे हैं। ऐसे में अब ये बी टेक ऐड करना कहीं ना कहीं ये भी बताना है कि मैं एक्टर हूँ, लेकिन एक्टर के साथ साथ मैं एक इंजीनियर भी हूँ। बात करें अगर ट्विटर की, तो ट्विटर पर तो Kartik आर्यन ने अपने आप को एक्टर लिखा ही नहीं है, उन्होंने वहाँ पर अपनी बायो में सिर्फ और सिर्फ बी टेक ही लिखा हुआ है। कहा जा रहा है कि ट्विटर पर पहले उन्होंने एक्टर मेंशन किया हुआ था, उसको चेंज करके उन्होंने ये बी टेक डाला है। अब सोशल मीडिया पर Kartik के स्टेप को अलग-अलग रिएक्शंस मिल रहे हैं। कुछ लोगों ने Kartik की सराहना की है कि वो एक एक्टर है लेकिन वो एक इंजीनियर भी है, उन्होंने चार साल अपनी ज़िंदगी के इंजीनियरिंग को भी दी है, तो क्यों उस डिग्री को वो प्रमोट नहीं करते हैं। वहीं कुछ लोगों को इस बात से दुख पहुंचा है कि क्या आगे जाकर Kartik आर्यन इस इंडस्ट्री को छोड़ने वाले हैं, क्या सुशांत के साथ जो हुआ वैसा ही कुछ Kartik आर्यन के साथ हो रहा है जो उन्हें फील होने लगा है, इसलिए उन्होंने ऐसा किया है। एक यूज़र ने कहा कि अच्छी बात है अगर Kartik इंडस्ट्री छोड़ दे, क्योंकि ऐसा करके वो डेंजर से बाहर आ जाएंगे। वहीं किसी ने कहा कि एटलीस्ट वो अगले SSR तो नहीं बनेंगे, उन्होंने पहले ही ऐसा करके कहीं ना कहीं दर्शा दिया है कि वो अपने इंजीनियरिंग करियर ऑप्शन को प्लान बी लेकर चल रहे हैं।